हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। साथियों, कल की डेट में मैं आपको जानकारी दिया था कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की तरफ से आईटीआई छात्रों के लिए वैकेंसी आ चुकी है, जिसके बारे में मैंने कल आपको डिटेल्स में एक वीडियो के माध्यम से जानकारी दिया था। यदि आप वो वीडियो नहीं देखे वैकेंसी के बारे में तो इसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप इस वैकेंसी के बारे में पूरी जानकारी देख सकते हैं। ये जो वैकेंसी निकल के आ रही एक अप्रेंटिसशिप के तौर पे निकल के आ रही है और इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देने वाला हूं कि इसका जो फॉर्म है वो कैसे आप भर सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल आसान तरीका आपको बताने वाला हूं। और बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि सर इसका फॉर्म कैसे मिलेगा, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा आप इसका फॉर्म कहां से आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। उससे पहले यहाँ पर फॉर्म भरने की तरीका आप देख लीजिए। ये जो फॉर्म है आपके सामने कुछ इस तरह का नज़र आएगा। सबसे पहले आप यहाँ पर फोटो अपना चिपका दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा आप नीचे आइए। यहाँ पे साफ तौर पे लिखा गया है कि जो निर्दिष्ट ट्रेड है, मतलब कि आप जिस ट्रेड से आईटीआई किए उस ट्रेड का नाम आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है पूरा, यहाँ पर कैपिटल लेटर में होना चाहिए और साफ अक्षरों में होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर जन्मतिथि भी आपका होना चाहिए, जन्मतिथि भी आप यहाँ पर लिखिएगा, जो भी आपका जन्मतिथि होगा। इसके बाद जो आप यहाँ पर लिंग अपना लिखिएगा, पुरुष होंगे तो पुरुष पे आप यहाँ पर टिक कर रहे हैं, मात्र आपको इस तरह टिक कर देना है। स्त्री होंगे तो स्त्री पे इस तरह टिक कर लीजिएगा, जो भी आप होंगे यहाँ पर टिक कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर चौथे नंबर पे कह रहा है वैवाहिक स्थिति आपका क्या है, तो व्यवहारिक स्थिति आपका क्या है, आप यदि मैरिड है तो मैरिड क्लिक कीजिएगा, मतलब कि आप शादीशुदा है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। यदि आपकी शादी नहीं हुई है तो आप इस पर इस तरह यहाँ पर चिन्ह लगा दीजिएगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर नीचे आ जाइए। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपकी राष्ट्रीयता क्या है, तो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, यदि आप इंडियन होंगे तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपके साफ तौर पे यहाँ पर इंडियन लिख देना है, या यहाँ पर आपको यहाँ पर धर्म लिखना है, हिंदू होंगे तो हिंदू लिखिएगा, मुस्लिम होंगे तो मुस्लिम होंगे, या अदर जो भी आपका यहाँ पर धर्म होगा आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद छठे नंबर पे यहाँ पर कहा जा रहा है कि या आप अनुसूचित जाति हैं या अनुसूचित जनजाति है, मतलब यहाँ पर कह रहा है कि आप जनरल के अंतर्गत आते हैं तो जनरल पे क्लिक कीजिए, ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो ओबीसी पे यहाँ पर आपको टिक लगाना है, या आप पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत आते हैं तो आप पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत आते हैं तो इस पर आपको टिक लगा देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे आ जाइए। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर कह रहा है जो भी आपका कैटेगरी होगा आपको यहाँ पर टिक लगा देना है, जैसे कि ओबीसी वालों यहाँ पर ओबीसी पर लगाएंगे, ईडब्ल्यूएस के ईडब्ल्यूएस पे लगाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सातवें नंबर पे बिल्कुल आसान तरीका है फॉर्म भरने का, आप आसानी से इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपसे पता पूछ रहा है, जिसमें कहा जा रहा है कि आप अपना अस्थायी पता लिखिए। अस्थायी पता मतलब ये होता है कि जो आपका आधार कार्ड में आपका पता है, ठीक है, जो आपका आधार कार्ड में पता है उस पते को आप लिखिएगा। और यहाँ पर कह रहा है कि वर्तमान पता है, मतलब कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि उनका घर कहीं और रहता है लेकिन वो कहीं और रहते हैं, तो वो लोग क्या करेंगे, जहाँ पर इस समय रह रहे हैं वो यहाँ पर पता लिखेंगे। या आप दोनों का सेम है तो दोनों में आप सेम लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर जहाँ जहाँ का आप रहते हैं वहाँ वहाँ का पिन कोड और यहाँ पर दूरभाषा नंबर, मोबाइल नंबर और यहाँ पर ईमेल आईडी आपको फिल करना पड़ेगा। बिल्कुल सिंपल है, आप आसानी से कर सकते हैं। करने के बाद आपको यहाँ पर आता है योग्यता, आपकी योग्यता क्या है। तो जाहिर सी बात है कि आप इस फॉर्म को अप्लाई करें दसवीं और आईटीआई का यहाँ पर आपको मार्कशीट और यहाँ पर सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आप यहाँ पर लिखेंगे उत्तीर्ण कक्षाएं में यहाँ पर टेंथ पास। टेंथ पास में आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर संस्था विद्यालय, यहाँ पर कह रहा है कि आप किस यूनिवर्सिटी से किए हैं या किस बोर्ड से आपने आईटीआई किया है या दसवीं पास किया है। तो बहुत सारे छात्र यूपी बोर्ड होते हैं, बिहार बोर्ड होते हैं या अदर अदर बोर्ड से करते हैं, तो अपने बोर्ड का यहाँ पर नाम आपको लिख देना है। उत्तीर्ण होने का वर्ष आपको लिखना है, मतलब किस साल आपने दसवीं पास की वो आप लिखिएगा। उसके बाद यहाँ पर लिखा है कि लिए गए विषय सब्जेक्ट टेकर, तो आप मैथ्स से होंगे तो यहाँ पर आप सीधा यहाँ पर साइंस से आप लिख लीजिएगा, ठीक है। मैथमेटिक्स साइंस यहाँ पर जो भी आपका विषय होगा आप यहाँ पर लिख दीजिएगा, छोटे छोटे अक्षरों में लिख दीजिएगा। इसके बाद कह रहा है कि अंकों का प्रतिशत श्रेणी व विशेष योग्यता यदि कोई हो तो बताइए। इसमें कहा जा रहा है कि इसमें आपको प्रतिशत आपको लिख देना है, ठीक है। इसमें योग्यता का यहाँ पर टेंथ लिखिएगा और इसमें यहाँ पर आगे लिखिएगा पचहत्तर परसेंट या छिहत्तर परसेंट, जो भी आपका परसेंटेज होगा, बस इस तरह आपको लिखना है। दूसरे कॉलम में आपको आईटीआई लिखना है। आईटीआई आप किस संस्था से किए, एनसीबीटी से किए या एससीवीटी से किए, तो एनसीबीटी से किए होंगे तो आप एनसीबीटी पे लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर उत्तीर्ण होने का वर्ष मतलब कि पासिंग ईयर आपका क्या है, तो पासिंग ईयर इसमें आपको लिखना है को, और यहाँ पर सब्जेक्ट कह रहा है तो सब्जेक्ट में आप क्या लिखिएगा, यहाँ पर आप लिख दीजिएगा थ्योरी, मतलब इलेक्ट्रीशियन से होंगे तो इलेक्ट्रीशियन पे क्लिक कर दीजिए, इलेक्ट्रीशियन लिख दीजिएगा, फीटर्स होंगे तो फीटर लिख दीजिएगा। इसके बाद कितना आपका परसेंटेज है आपको यहाँ पर परसेंटेज लिख देना है। बाकी यही आपका दो ही आपका क्वालिफिकेशन लिखना है, क्योंकि दो ही क्वालिफिकेशन पे आपकी वैकेंसी निकल के आ रही, बस आप इस तरह फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि अनुभव तथा प्राप्त प्रशिक्षण परीक्षार्थियों के ब्यौरा यदि कोई हो तो बताइए। जैसे कि यहाँ पर कह रहा है जो एक्सपीरियंस आपके पास है, तो एक्सपीरियंस मतलब कि आपने अप्रेंटिसशिप कर रखा है, तो आप इसमें फॉर्म को ऐसे भी अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये जो अनुभव यहाँ पर प्राप्त करा है तो अनुभव आपका कोई यहाँ पर हो तो बता दे, है तो यहाँ पर ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर संगठन का नाम पूछ रहा है जो कि सरकारी या अर्ध निजी सरकारी। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर पूछ रहा है कि संगठन का नाम यह भी बताए कि क्या सरकारी या अर्ध सरकारी, मतलब यहाँ पर जो भी आपका कॉलेज है सरकारी या अर्ध सरकारी, तो देखिए सबका कॉलेज अलग अलग होता है। बहुत सारे छात्र प्राइवेट से करते हैं तो प्राइवेट आपको यहाँ पर बस बिल्कुल आपको क्या करना है, प्राइवेट कर देना है। पद का नाम, तो यहाँ पर मैं आपसे कहूँगा कि यहाँ पर आप कुछ नहीं कीजिएगा, ये वाला जो कॉलम है इसको छोड़ दीजिएगा, बिल्कुल नौ वाला कॉलम जो है इसको छोड़ दीजिएगा, ये अप्रेंटिसशिप के बाद ये जो छात्र भरते हैं उनके लिए। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपको क्या करना है यहाँ पर अपना सिग्नेचर कर देना है और यहाँ पर जिस तिथि को आप इस फॉर्म को छोड़ रहे हैं उस तिथि यहाँ पर डेट दाग देना है। और आपको क्या करना है, मेन जब आप इस लिफाफे पे लिखेंगे तो इसका यहाँ पर जो यहाँ पर लिखा गया पूरा ये आप उतार दीजिएगा, क्योंकि आप जहाँ भेज रहे हैं इसी पते पे भेज रहे हैं, क्योंकि यही इसका मेन यहाँ पर जोन है जहाँ पर आपका ये फॉर्म जाएगा, तो वहाँ पर आपका जाएगा। और ध्यान रखिएगा ईमेल आईडी आपका बिल्कुल सही होना चाहिए, क्योंकि ईमेल आईडी के माध्यम से आपको पता चलेगा कि कब आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और कब आपका ज्वाइनिंग हो। सारी जानकारी आपको ईमेल आईडी के माध्यम से मिलती रहेगी। तो सबसे ज़रूरी है ईमेल आईडी आप बिल्कुल साफ सुथरा और अच्छे ढंग से लिखिएगा और हमेशा एक्टिव रहे ऐसा ईमेल आईडी यहाँ पर फिल कीजिएगा। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा।